एक मज़ेदार बात, मेरा आज गला ख़राब है और हम बात करेंगे कैसे आप वीडियो की ऑडियो क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हो। गाइज अगर आप YouTube पे वीडियो बनाते हो तो आपको अपनी वीडियो क्वालिटी और ऑडियो क्वालिटी दोनों को ही इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और गाइज ऑडियो क्वालिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है बिकॉज जो इन्फॉर्मेशन हम शेयर करते हैं, जो भी चीज़ें हम बताते हैं, वो ऑडियो के थ्रू ही ऑडियंस तक पहुंचती है। तो कुल मिला के जो ऑडियो होता है वो हमारी इन्फॉर्मेशन शेयर करने का मेन मीडियम होता है। तो गाइज अगर आप भी मेरी तरह अपने mobile फ़ोन से वीडियोज़ बनाते हो तो कैसे आप अपने mobile फ़ोन के थ्रू ही अच्छी वॉइस क्वालिटी रिकॉर्ड कर सकते हो अपने वीडियोज़ में, और वो कौन कौन से स्टेप्स हैं जो आपको वीडियो रिकॉर्ड करते समय फॉलो करने चाहिए ताकि आपकी जो ऑडियो की क्वालिटी है वो अच्छी रहे और उसमें ज़्यादा background noise ना आए। तो इस बात करते हैं सबसे पहले तरीके की, जो कि एक प्रोफेशनल तरीका है और मैक्सिमम यूट्यूबर्स वीडियोस के लिए इसी तरीके को फॉलो करते हैं। इसमें गाइज आपको एक माइक्रोफोन परचेज करना होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने लगा रखा है बोया बी वाई एम वन का ये माइक है। इस माइक की सबसे अच्छी बात यह है कि गाइज इसमें आपको जो वायर मिलता है वो काफ़ी लंबा मिलता है, आप mobile फ़ोन से काफ़ी डिस्टेंस पे खड़े होकर वीडियो बना सकते हो। और साथ ही साथ इस माइक में आपको मिलता है नॉइस कैंसिलेशन का फीचर, जिससे कि आप जब भी वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो जो background noise होती है, अगर आप रोड के साइड में वीडियो बना रहे हो तो ट्रांसपोर्टेशन की आवाज़ें आती रहती हैं, या फिर आप कहीं भी ऐसी जगह पे हो जहाँ पे बहुत सारे लोगों की आवाज़ें आ रही हैं, तो ये माइक आपके background noise को कैंसिल करता है, जिससे कि आपकी आवाज़ काफ़ी अच्छे तरीके से रिकॉर्ड होती है। सो ये जो माइक है ये one of the best mic है youtube videos के लिए और बहुत सारे क्रिएटर्स इसी माइक का यूज़ करते हैं। अ, मैंने जब इस माइक को परचेज किया था तब इसका प्राइस था लगभग एक हज़ार रुपये और अभी ये माइक लगभग छः सात सौ रुपये के आसपास अमेजोन पर आपको मिल जाएगा। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसका प्राइस चेक कर लेना। अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो आप इसको ज़रूर परचेज कर लो। इसके थ्रू आप बहुत ही कंफर्टेबल तरीके से अपनी वीडियोस में ऑडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। ओके, अब हम बात करते हैं दूसरे तरीके की। इसमें आपको पैसे भी खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। गाइज आप सबके पास ईयरफोन्स तो होंगे ही। जी हाँ, ये वाले ईयरफोन्स, ये वाले ईयरफोन्स का यूज़ बहुत सारे लोग गाने सुनने के लिए करते हैं और बहुत सारे लोग कॉल्स पे बात करने के लिए। तो किसी भी ठीक ठाक ब्रांड की जो ईयरफोन होती है उसका जो माइक होता है ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का होता है। सर ईयरफोन में जो आपको माइक मिलता है उसके थ्रू भी काफ़ी अच्छी ऑडियो क्वालिटी रिकॉर्ड हो जाती है। और शुरुआत में गाइस जब मैं भी वीडियोस बनाता था तो मैंने शुरुआत में बहुत सारी ऐसी वीडियोस बनाई हैं जिनमें मैं अच्छी ऑडियो के लिए ईयरफोन्स का यूज़ करता था। ईयरफोन से गाइस वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी ईयरफोन का जो ये पिन है ये रिकॉर्डिंग के टाइम पे अपने mobile फ़ोन में इजेक्ट करना होगा। यहाँ हवा बहुत तेज़ चल रही है यार।
उसके बाद गाइज़ आपके जो ईयरफोन का माइक है आपको कुछ इस तरीके से होल्ड करना होगा और आपको अपनी वीडियो रिकॉर्ड करनी होगी। इसके अलावा गाइज़ जब आप ईयरफोन का यूज़ करोगे वीडियो रिकॉर्ड करते समय तो आपको एक प्रॉब्लम आएगी, वो ये है कि ईयरफोन की लेंथ ज़्यादा नहीं होती है तो आप अपने mobile फ़ोन से ज़्यादा दूर नहीं खड़े हो पाओगे। सो mobile कैमरा के ज़्यादा पास खड़े होने का एक ही डिसएडवांटेज है कि आपका जो बैकग्राउंड है वो ज़्यादा कवर नहीं हो पाएगा। लेकिन फिर भी अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, आप पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते तो ईयरफोन एक बेस्ट ऑप्शन है। ओके गाइस, अब हम बात करते हैं तीसरे तरीके के बारे में। ये तरीका काफ़ी अच्छा है और बहुत सारे प्रोफेशनल लोग भी इस तरीके को फॉलो करते हैं। सो, इसमें गाइज आपको ना ही कोई माइक खरीदना है, ना ही कोई ईयरफोन खरीदना है। इसमें आपके पास होना चाहिए एक और स्मार्टफोन। जी हाँ गाइज, आपको वीडियो बनाते समय एक और स्मार्टफोन चाहिए होगा। एक फ़ोन से आप वीडियो रिकॉर्ड करोगे और दूसरे फ़ोन से ऑडियो। जी हाँ गाइज, आपको दूसरे वाले mobile फ़ोन में ऑडियो रिकॉर्डर ओपन करना है और अपने mobile फ़ोन को कुछ इस तरीके से होल्ड करना है और जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करोगे आपकी ऑडियो इस फ़ोन के रिकॉर्डर से रिकॉर्ड होगी। बाद में आप एडिटिंग के टाइम पे इसके ऑडियो को उस वीडियो के साथ सिंक्रोनाइज करोगे। और यार ऑडियो वीडियो को मर्ज करना बहुत ही आसान है। आप किसी भी वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशन में ऑडियो वीडियो को मर्ज कर सकते हो बहुत ही ईजिली। और गाइस जो स्मार्टफोन का माइक्रोफोन होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, इसमें बहुत ही अच्छी क्वालिटी आती है। तो अगर आप mobile फ़ोन को इतनी डिस्टेंस पर होल्ड करके वीडियो रिकॉर्ड करोगे तो आपकी ऑडियो बहुत ही क्लियर आएगी। सो यस गाइस, ये भी काफ़ी अच्छा तरीका है और आपने बहुत सारी प्रैंक वीडियोस में देखा होगा कि लोग इस तरीके से माइक्रोफोन्स को लेकर प्रैंक करते हैं। सो यस गाइस, यही है तीन और सबसे बेहतर तरीके जिनके थ्रू आप अपनी वीडियो की ऑडियो क्वालिटी को इंप्रूव कर सकते हो। सो यस गाइस, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हो। ओके गाइस, तो मिलते हैं किसी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।